Hello my dear student, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Myself Amrinanjum Today I will teach you Urdu The name of the topic is Huruf ki adhi shakal Okay my dear आज हम पढ़ेंगे Huruf ki adhi shakal So let's start सबसे पहले हम देखेंगे FAY FAY की adhi shakal सबसे पहले हम बनाएंगे पूरा FAY FAY की पूरी shakal Equal to FAY की adhi shakal Okay FAY की पूरी shakal and FAY की adhi shakal Okay my dear इसके बाद हम आपको बताते हैं के FAY की adhi shakal में हर्फ कैसे मिलाते हैं Okay Next FAY की adhi shakal में alif FAY का नुक्ता इस पर हम जबर की अलामत लगाएंगे FAY अलिस जबर FAY FAY अलिस जबर FAY Next हमारा हर्फ है कॉफ Next हमारा हर्फ है कॉफ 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 बड़ा कॉफ Okay कॉफ इक्वल टू कॉफ कॉफ की adhi shakal कॉफ की adhi shakal Okay अब हम इसकी बाद क्या देखेंगे कॉफ की adhi shakal में हर्फ कैसे मिलाते हैं कौफ की आधी शकल में अलिस मिलाएंगे हम कौफ के नुक्ते देंगे और इस पर जबर की अलामत लगाएंगे कौफ के बाद हमारा हर्फ है छोटा कौफ के बाद हमारा हर्फ है छोटा कौफ कौफ की आधी शकल और कौफ की आधी शकल ऐसे भी रहती है ऐसे ओके कौफ की दो आधी शकले हैं अब हम काफ में हर्फ कैसी मिलाते हैं वो बताते हैं आपको काफ की आधी शकल में हम रे मिलाएंगे और इसको जबर की अलामत लगाएंगे काफ रे जबर कर काफ रे जबर कर और जो काफ आधी काफ की जो दूसरी शकल है उसको हम उसमें हम आलिफ मिलाएंगे काफ रे जबर काफ रे जबर काफ रे जो दूसरी शकल मिलाएंगे की आधी शकल, गाफ की आधी शकल, उके, गाफ की आधी शकल, गाफ की आधी शकल, इसके बाद हम देखेंगे, आधी शकल में कैसे हर्फ मिलाते हैं? गाफ की आदी शकल में हम रे मिलाएंगे और उस पर जबर की अलामत लगाएंगे गाफ रे जबर्गर गाफ रे जबर्गर ओके गाफ रे जबर्गर गाफ रे जबर्गर ओके नेक्स्ट नेक्स्ट हमारा हर्फ है लाम next हमारा हर्फ है lam lam equal to lam की आधी शकल okay lam की आधी शकल अब lam की आधी शकल में हर्फ कैसे मिलाते हैं वो बताते हैं हम आपको lam की आधी शकल में हम मिलाएंगे b, b की पूरी शकल ओके ये बे मिला दिया हमने इसको lam बे जबरलब lam बे जबरलब okay मैडियर आपके समझ में आ गया होंगा इसको हम फिर से एक बार रिपिट करते हैं देखिए सबसे पहले हमने क्या बनाए फे, फे की पूरी शकल उसके बाद बनाए हमने फे की आदी शकल आप आदी शकल को गोर से देखिए और ध्यान में रखिए ओके फे की पूरी शकल और फे की आदी शकल उसके बाद हमने फे की आदी शकल में अलिफ कैसे मिलाते हैं वो बताए हैं आपको पहले हमने आदा फे बनाए हैं उसमें अलिफ मिलाए फे अलिफ जबर फा फे अलिफ जबर फा नेक्स्ट इसके बाद हमने कॉफ कौन सा कॉफ है ये? बड़ा कॉफ कौफ की पूरी शकल कौफ की आधी शकल इसके बाद हमने कौफ की पूरी शकल में अलिफ कैसे मिलाते हैं वो बताए है कौफ अलिफ जबर का कौफ अलिफ जबर का next इसके बाद काफ छोटा काफ काफ की पूरी शकल और काफ की दो आदी शकले छोटे काफ की दो आदी शकले हैं अब इसमें हर्फ कैसे मिलाते हैं इसके बार ये बताए हैं अब पहले हमने काफ आधा काफ बनाए उसमें रे की शकल मिलाए पूरे रे की शकल मिलाए उस पर जबर लगाए है, कौफ रे जबर कर दूसरी आदी शकल में आधा काफ बनाए है उसमें अलिफ मिलाए है, उस पर जबर की अलामत लगाए कौफ अली जबर? कौफ ओके माईडिया फिर नेक्स्ट, इसके बाद हम हमारा हर्फ है गौफ कौन सा हर्फ है हमारा गाफ गाफ की पूरी शकल गाफ की आधी शकल गाफ की आधी शकल गाफ की भी दो आधी शकले हैं ओके फिर नेक्स इसके बाद हमने आपको बताए गाफ की आधी शकल में हर्फ कैसे मिलाते हैं गाफ की आधी शकल और पूरे रे की शकल रे की पूरी शकल गाफ रे जबरगर फिर से हमने गाफ की दूसरी वाली शकल में आदा गाफ की शकल बनाई है उसमें अलीफ मिलाए है अलीफ की पूरी शकल गाफ अलीफ जबर गाफ गाफ अलीफ जबर गाफ नेक्स्ट लाम लाम की पूरी शकल, उसके बाद लाम की आधी शकल, नेक्स, इसके बाद हमने आपको बता हैं, लाम की आधी शकल में हर्फ कैसे मिलाते हैं, हमने इसके बाद लाम की आधी शकल में बे की पूरी शकल मिलाए हैं, और उस पर जबर की अलामत लगाए, लाम बे जबर, लब, ला तो ये थे हमारी आधी शकले और उसमें हमने आपको हर्फ मिलाना भी बताए है बच्चों ओके माइडिया आपके समझ में आ गया होंगा ठैंक्स एब्रिवन अल्ला हाफीज